मैं अब रुख कर लेती हूँ Sanjeev Trivedi का। संजीव, मैं आपसे समझना चाहूंगी, आपका लंबा अनुभव है, आपने मनमोहन सरकार के कार्यकाल को भी देखा है और अभी तो आप लगातार हमें संसद भवन से तमाम जो कार्यवाही सत्र की चलती है उसकी जानकारी आप हमें देते ही हैं, लेकिन मैं समझना चाहूंगी क्योंकि ऐसा तो है नहीं कि हंगामा सिर्फ अभी हो रहा है या वेल में सिर्फ अभी सांसद उतर रहे हैं, ये तो हम लंबे समय से देख आ रहे हैं। मनमोहन सरकार में भी हमने देखा, उससे पहले भी देखा, सांसदों के खिलाफ कार्रवाई पहले भी होती थी, आज भी होती है। लेकिन जब हमारे सामने हमारे लोकतंत्र के सबसे बड़े मंदिर, उस पर हमले का एक संवेदनशील मामला है और आज के टाइम में इस तरह की कार्रवाई होना, सवाल पूछने पर जिस तरह से विपक्ष लगातार आरोप लगा रहा है कि हम सवाल पूछ रहे हैं, सवाल उठा रहे हैं, तो सिर्फ विपक्षी सांसदों पर कार्रवाई हो रही है, तो किसे सही किसे हम गलत कहें?
देखिए, आपने संसद पर हमले की बात की और जाहिर है कि वो हमला ही था जिस तरह से उस दिन वो लड़के घुसे थे और बाहर कोऑर्डिनेट करते हुए उनके सहयोगी यहाँ पर क्रैकर्स चला रहे थे। लिहाजा उस हमले के दूसरे दिन, तीसरे दिन कह लीजिए कि क्या स्थिति है बाहर संसद की, वो थोड़ा पहले आपको हम दिखा दें। वो सामने गेट है संसद का जहां से एंट्री होती है और देखिए कि कितना जबरदस्त तरीके से उसे घेरा हुआ है। और यहाँ तक पहुंचने में, जहां से मैं इस वक्त आपसे बात कर रहा हूं, यहाँ तक पहुंचने में आपको हम बताएं पूजा कि तीन बार चेकिंग हुई, तीन बार आई कार्ड और फ्रिस्किंग हुई, उसके बाद हम यहाँ तक पहुंचे हैं। और ये संसद भवन है जहां पर आ, हमें जाना है और यहाँ भी देखिए फिर से चेकिंग का सिलसिला शुरू होगा। वो गेट जहां आप देख रही हैं लोग अंदर जा रहे हैं और फिर से यहाँ पर वो जो त्रिस्तरीय चेकिंग है वहां होती है वो होगी, यानी कि अंदर और बाहर दोनों जगहों पर बहुत जबरदस्त सुरक्षा व्यवस्था कर दी गई है। और ये फॉल आउट है उस दिन का जो घटनाक्रम रहा है उसी का। अब आपने कहा कि उसके बाद निष्कासन हुए हैं। जी हाँ, कल लगातार टकराव इस बात को हो, लेकर होती रही पूजा कि आखिरकार ये अगर मामला सुरक्षा का है तो फिर गृह मंत्री आकर के बयान क्यों न दें और गृह मंत्री आए और तभी जाकर के सदन की कार्रवाई हो सकती है। और इस मांग को करने के क्रम में जो स्पीकर के आसन तक या सभापति के आसन तक जो भी सांसद पहुंचे उनको बाहर कर दिया गया, सस्पेंड कर दिया गया, वो निष्कासित हो गए और उनकी संख्या चौदह है। अब यहाँ प्रश्न उठ जाता है कि आखिर क्या ये एक हथियार की तरह हो गया है कि बार बार सांसदों को बाहर कर दिया जाता है और आंकड़ा भी देखा जा रहा है और कहा ही जाता है कि साल 2004 से लेकर 2014 तक जो मनमोहन सिंह का कार्यकाल था उस दौरान 36 सांसद निकाले गए थे, निष्कासित किए गए थे, सस्पेंड किए गए थे। लेकिन साल 2014 से लेकर साल 2023 तक में एक आंकड़ा है वो कहता है कि 130 से ज्यादा सांसद बाहर किए जा चुके हैं, यानी कि अपेक्षाकृत तीन गुना यूं कह लीजिए आपकी सांसद ज्यादा बाहर किए जा चुके हैं। तो क्या ये एक आरोप है सरकार पर, मौजूदा सरकार पर, कि वो बार बार अपने विरोध में जो भी खड़ा हो रहा है उसकी आवाज को वो बंद कर देती है? और यही आरोप के साथ आज भी खड़े होंगे विपक्ष के सांसद, क्योंकि कार्यस्थगन प्रस्ताव congress की तरफ से दिया गया और कहा गया है कि सब कुछ छोड़ करके कार्य स्थगित करिए और इस मसले पर चर्चा कीजिए। पहली बात। दूसरी बात यह है कि कल गृह मंत्री ने एक मीडिया के कार्यक्रम में ये बात स्पष्ट कर दिया कि ये मामला दरअसल गृह मंत्रालय का नहीं है। वो एक मीडिया कार्यक्रम में थे और उन्होंने कहा कि जांच जारी है, स्पीकर महोदय ने किया है और गृह मंत्रालय ने भी एक जांच उन्हें असिस्ट करने के लिए किया है और सुरक्षा की चूक उन्होंने मानी की हुई है और इस पर जबरदस्त कार्रवाई की जाएगी। लेकिन देखिए, ये जो बातें बाहर कही गई हैं, यकीनन इस बात को फिर से विपक्ष उठाएगा और कहेगा कि जब हम कहते हैं कि गृह मंत्री आकर के सदन में बोले तो उन्होंने बोला नहीं और उन्होंने बाहर क्यों बोल दिया। यकीनन इस बात को लेकर के एक टकराव की स्थिति उत्पन्न तो होगी। बहरहाल ये भी माना जा रहा है कि अब की जो स्थिति है उसमें अब कार्य बहुत ज्यादा सुचारू रूप से संसद में हो पाएगा, इस बात की संभावना जरा कम नजर आती है, क्योंकि आज बहुत इंपॉर्टेंट बिल्स आने हैं और आज गृह मंत्री रहेंगे सदन में, कल नहीं थे। आज जो Indian evidence act, Indian penal code और सीआरपीसी कानून है जिसको बदलने के लिए नए कानून लाए जाने की बात है, उसको लेकर के वो लोकसभा में होंगे। लेकिन आज क्या गृहमंत्री इस पर बोलेंगे, क्या वो विधायी कार्य हो पाएंगे, क्या सदन चलने देगा विपक्ष ऐसे में जबकि उनके चौदह सहयोगी निकाल दिए गए हैं। ये तमाम ऐसे मसले हैं जो कि प्रश्न चिन्ह लगाते हैं और यकीन मान करके चलिए कि आज भी सदन पूजा हंगामेदार रहने वाला है। जी।
बिल्कुल, पूरे आसार जिस तरह से ये मामला उठा है उसको लेकर जिस तरह से विपक्ष आक्रामक है आज फिर से, और उसके बाद जब निष्कासन होता है सांसदों का तो जाहिर तौर से हो सकता है कि आज भी तस्वीर कमोबेश कल की ही तरह हमें नजर आए, आज भी जमकर हंगामा हो सकता है। तो चलिए अब।